तीन अप्रैल से लेके नौ अप्रैल दो हज़ार तेईस तक चलने वाले सप्ताह का राशिफल लेके मैं आपके सामने उपस्थित हूं। नमस्ते, मेरा नाम है योगेश शर्मा। स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। और इस वीडियो में, इस राशिफल में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं मेष यानी एरीज से। भाई इस सप्ताह में कुछ अप्रत्याशित, कुछ अचानक घटनाक्रम के लिए तैयार रहें और ये जो भी अचानक से होगा ये आपके रूटीन को थोड़ा सा हिला सकता है। हालांकि इनकम लेवल स्टेबल रहेगा, लेकिन जो रूटीन में एकदम से चेंजेस आएंगे ना, वो आपके एनर्जी लेवल को बहुत ज़्यादा खराब कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा लो फील कर सकते हैं। तो इसलिए सबसे पहले तो स्वभाव में थोड़ा लचीलापन बना के रखिए। और दूसरी बात यह है कि ये जो बदलाव दिख रहे हैं ना, इनके प्रति खुद को अडेप्ट करिए ताकि आने वाले समय को आप बेहतर बना सकें। पीला फूलों का हार लीजिए, मंडे वाले दिन इसको शिवलिंग के अर्पण करके आइए। ये उपाय है आपका कुदरत की अच्छी ऊर्जा को आपके साथ जोड़ने का, ताकि सारा सप्ताह आपका जबरदस्त रहे, एनर्जी से भरपूर रहे। वृष यानी टॉरस, भाई सबसे पहली बात यह है कि इस सप्ताह में मनी मैटर्स आपको थोड़ा परेशान कर सकते हैं। दूसरा, आप थोड़ा सा बोर होके अपनी रूटीन को तोड़ने की कोशिश कर सकते हैं, किसी टूर को अरेंज करके, कहीं बाहर अंदर जाके। और ये जो चीज़ है ये आपके लिए थोड़ी लाभदायक भी रहने वाली है, इसलिए बड़ा पॉजिटिवली अपनी रूटीन को चेंज करने का सोचिए। रही मनी मैटर्स की बात, तो मनी मैटर्स में इन्वेस्ट केयरफुली करिए, कहीं पे पैसा फंसाइए मत, और जहां से आपने पैसा लेना है वहां पे अपना जो डिमांड है उसको बिल्कुल कंटिन्यू रखिए, यानी सुस्त मत होइए। ये एक बहुत बड़ा तरीका है इस सप्ताह में मनी मैटर से डील करने का। उपाय के तौर पे आपको क्या करना है, केवल और केवल एक सरल उपाय है, किसी भी विकलांग आश्रम में जाइए, वहां पे अनाज दे के आइए। ये अनाज कुछ भी हो सकता है, आटा, दाल, चावल, नमक, कुछ भी। ये अनाज किसी भी क्वांटिटी में वहां पे दे के आइए। इसको देने का दिन रहेगा संडे, मंडे या ट्यूसडे में से कोई एक दिन। ये आप करेंगे ना तो मनी मैटर्स भी आपके लिए कोई ज्यादा परेशानी का विषय नहीं रहेंगे। और मिथुन यानी जेमिनाई, भाई सबसे पहली बात, रिश्तों के लिए क्वालिटी समय है। परिवार को क्वालिटी समय दे पाएंगे, आपके जो यार दोस्त हैं, सामाजिक भाई बहन हैं, उनको भी बहुत अच्छा समय दे पाएंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि यही जो रिश्तों में आप अच्छा समय देंगे ना, ये आपको पॉजिटिविटी से भरेगा और ये पॉजिटिविटी काम आएगी आपके काम कारोबार में। यानी ओवरऑल जो नेटवर्किंग है ना, ये इस सप्ताह में आपका बड़ा प्रो फीचर रहने वाली है। ना आपको इनकम में कोई दिक्कत आएगी, ना पैसे की दिक्कत आएगी, और ना ही स्वास्थ्य में कोई बहुत ज्यादा परेशानी करने का समय है। उपाय के तौर पे एक सरल उपाय करिए जिससे और अच्छी ऊर्जाएं आपके साथ जुड़े, और ये उपाय पीपल के पेड़ से जुड़ा हुआ है। मंडे वाले दिन आपने पानी में थोड़ी सी चीनी डाल के पीपल के पेड़ को अर्पण करके आनी है। ये उपाय जो है पूरे सप्ताह की अच्छी ऊर्जा को आपके साथ जोड़ने जा रहा है। कर्क यानी कैंसर, भाई सबसे पहले तो मन के उतार चढ़ाव से निपटिए। इस सप्ताह में बड़ा लो फील कर सकते हैं, बिना बात के मन जो है अकेला रहने का करेगा, आपका मन करेगा कि आपसे कोई ना मिले, ना ही आप नए लोगों से मिलो। अगर ऐसा है तो इसको सही करिए, बैलेंस करिए, क्योंकि ये चीज़ जो है ना, ये आपके रिश्तों को बिगाड़ने जा रही है। खाली रिश्तों को नहीं, आपको भी एंग्जाइटी, डिप्रेशन तक में ये चीज़ धकेल सकती है।
उपाय के तौर पे एक जबरदस्त उपाय है और वो है कि कच्चे दूध में देसी घी डालिए और मंडे वाले दिन आप शिवलिंग पे अर्पण करके आइए। ये उपाय बहुत जरूरी है आपके लिए। ये आपके मन के उतार चढ़ाव को भी कंट्रोल करेगा और पूरे सप्ताह की अच्छी ऊर्जा को भी आपके साथ जोड़ने जा रहा है। सिंह यानी लियो, भाई सबसे पहली बात है भावनात्मक उतार चढ़ाव से निपटना सीखिए इस सप्ताह में। आप एकदम से आपका कभी गुस्सा आना शुरू हो जाएगा, एकदम से आप लो भी हो सकते हैं या एकदम से आप रिएक्टिव से हो सकते हैं। पैसे का लेन देन भी सावधानी से करें क्योंकि फाइनेंसेस भी जो है ना इस सप्ताह में आपके लिए एक चिंता का विषय बन सकते हैं। उपाय के तौर पे आपके लिए एक बड़ा ही सरल उपाय है और ये उपाय जुड़ा हुआ है गौशाला से। गौशाला में जाइए, गुड़ का चूरा जो है गाय को खिलाइए। ये आपके लिए बड़ा जरूरी उपाय है क्योंकि कुदरत की अच्छी ऊर्जा का इस समय में आपके साथ जुड़ना बड़ा ही जरूरी है। कन्या यानी वर्गो, रिचार्ज रिचार्ज रिचार्ज, खुद को रिचार्ज करने का समय है। काम में आप बहुत बिजी हैं, आप थोड़ा सा मेंटली ब्लॉक फील कर रहे हैं, आपको समझ ही नहीं आ रहा है कि आने वाले समय को बेहतर बनाने के लिए क्या प्लान किया जाए, किया ही क्या जाए। तो थोड़ा सा ब्रेक लीजिए, खुद को रिचार्ज करिए, जो आपको अच्छा लगता है उसको करिए, बिना आगे की फिक्र करिए। यकीन मानिए इस समय में आप थोड़ा सा रिचार्ज हो जाएंगे ना, इसके कितने सारे बेनिफिट आपको आने वाले समय में दिखाई देने जा रहे हैं। उपाय के तौर पे एक उपाय बरगद के पेड़ वाला उपाय, वट वृक्ष बरगद का पेड़, बनियन ट्री, इस पे मीठा दूध चढ़ाइए मंडे वाले दिन, फिर देखिएगा किस तरह से आप रिचार्ज भी होते हैं और कुदरत की सारी अच्छी ऊर्जाएं आपके साथ जुड़ती हैं। तुला यानी लिब्रा, भाई इस सप्ताह में अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को बहुत ज्यादा मांझिए, बहुत ज्यादा परफेक्ट करिए, क्योंकि इस सप्ताह में आप कम्युनिकेट जितना अच्छा करेंगे, खुद को एक्सप्रेस जितना अच्छा करेंगे, सामने वाले के दिमाग में आप जो सोच रहे हैं उसको अच्छे से डाल पाएंगे, तो आपको बहुत सारे प्रॉफिट होने वाले हैं। बाकी सारा सप्ताह जो है ना ये एक एवरेज सा सप्ताह है। बस इस सप्ताह में जितना खुद को कम्युनिकेट करने के मौके मिलेंगे ना उनको लपक लीजिएगा, ताकि इन खाली सप्ताह नहीं आने वाले काफी समय जो है ये आपकी फेवर में रहे। वो जगह ढूंढिए जहां पे कीड़े मकोड़े आते हो, वहां पे आपने चीनी का जो पाउडर होता है यानी बुरादा चीनी जो होती है वो स्प्रेड करके आइए। इसको स्प्रेड करने का दिन रहेगा मंडे या ट्यूसडे, और फिर देखिएगा कि किस तरह से डिवाइन एनर्जीज भी आपका साथ देती हैं। वृश्चिक यानी स्कॉर्पियो, भाई इस सप्ताह में भावनात्मक उतार चढ़ाव बहुत आ सकते हैं, मन जो है ना बड़ा डामाडोल रह सकता है। दो चीजें इस सप्ताह में आपके लिए बड़ी जरूरी हैं। पहली, लक्ष्य केंद्रित रहें, यानी एक लक्ष्य आप पूरा डिसाइड कर लें कि अगले शनिवार तक या संडे तक आपको कौन कौन सी चीजें कंप्लीट करनी है या आपका टारगेट क्या है, और फिर दूसरा, जुट जाएं उस लक्ष्य को पूरा करने के लिए, क्योंकि भावनाएं इस समय में उफान पे रहेंगी। भावनाओं में बहके आप कोई भी फाइनेंशियल डिसीजन मत लीजिएगा। कहीं पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, किसी को बहुत ज़्यादा कोई पैसे का लेन देन करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा खुश होकर कोई वायदा मत करिएगा।
इस सप्ताह में आपके लिए एक उपाय है, अशोका लीव्स लीजिए, कितने? ग्यारह, और उनका एक तोरण बना के घर के मुख्य द्वार पे टांग दीजिए। ये उपाय ये आपके लिए बहुत ज्यादा पॉजिटिव एनर्जीज को अट्रैक्ट करने का काम करेगा। आपको ये उपाय एक मैग्नेट बनाएगा खुशहाली की तरफ। धनु भाई, सबसे पहली बात तो यह है कि इस सप्ताह में सबसे बढ़िया बात आपके लिए होने वाली है कि आपका कोई रोल चेंज होने वाला है, काम कारोबार में एस्केलेशन होने वाली है, और जो पिछले कुछ समय में आपने मेहनत की है ना, उस सारी मेहनत के अच्छे नतीजे अब आपको मिलने वाले हैं। बस आपको पर्पस वाइज आगे चलते रहना है और मेहनत करनी है, बंद नहीं करनी है। इस सप्ताह में आपके लिए सबसे जरूरी सलाह जो है वो ये है कि आपको अगले छह महीने का प्लान जो है ना वो पेपर पे बनाना है, लिख के बनाना है। बिना प्लानिंग के चलेंगे तो आने वाला समय आपके लिए बड़ा ही चैलेंजिंग रह सकता है। उपाय के तौर पे आपने क्या करना है, थोड़ी सी सौंफ लीजिए और साथ में लीजिए थोड़ी सी चीनी। इन दोनों को अलग अलग पैकेट्स में रखिए और शिव मंदिर में रख के आइए मंडे वाले दिन। ये उपाय आपके लिए बड़ा ही एनर्जी वाला, बड़ा ही जरूरी उपाय है जो कुदरत की सारी अच्छी ऊर्जाओं को आपके साथ हंड्रेड परसेंट जोड़ेगा। मकर यानी कैप्रिकॉन, भाई बड़ी पिक्चर में सोचिए, छोटा मत सोचिए, माइक्रो मैनेजमेंट में मत जाइए। ये चिल्लर जो आप छोटी छोटी चीजों में फंसे रह रहे हैं ना, इनसे ऊपर उठिए। छोटी चीजों को अपने अंडर काम करने वालों को दीजिए, बड़ी चीज के बारे में सोचिए, क्योंकि अगर आप अभी बड़ी चीज के बारे में नहीं सोचेंगे तो यकीन मानिए आने वाला समय आपके लिए बड़ा ही टाइट, बड़ा ही चैलेंजिंग होने वाला है। फिर आप सोचेंगे कि आपसे गलती कहां हो गई, यही वो गलती है जो अभी आप कर रहे हैं, आने वाले समय में आपको फंसाएगी। यानी छोटी चीजों से ध्यान हटा के बड़ी तस्वीर की तरफ ध्यान दीजिए, फिर देखिएगा कि खाली यह सप्ताह नहीं, आने वाले महीने भी आपके लिए कितने बढ़िया रहते हैं। एक बड़ा सरल उपाय है और वो उपाय है कि आपने रोज वाली खुशबू वाली अगरबत्ती या रोज वाली खुशबू वाली धूप लेनी है और उसको किसी भी धर्म स्थान पे बड़ी श्रद्धा से डोनेट करके आइए, रख के आइए। फिर देखिएगा किस तरह से आपका खुद का मन ही जो है ना वो बड़ी तस्वीर की तरफ फोकस करने के लिए मजबूर हो जाएगा। कुंभ यानी एक्वेरियस, भाई सबसे पहली बात तो ये है कि इस समय में आप जो भी कर रहे हैं ना वो आपकी फेवर में जा रहा है। बस आप थोड़ा सा जो मेंटली ब्लॉक फील कर रहे हैं ना, खुद एफर्ट करिए मेंटली ब्लॉकेज को दूर करने के। आप जहां सो रहे हैं सोने की पोजीशन चेंज करिए, अपने बेडरूम में कोई चेंज लेके आइए, अपने वर्क प्लेस पे कोई चेंज लेके आइए, अपने आसपास साफ सफाई रखिए। इस समय में राहु की ये जो खराब ऊर्जा है ना उसको अपने से दूर करने का समय है। खाली यही नहीं, उपाय के तौर पर भी आपको क्या करना है, काले तिल जो हैं ये प्लेन वाटर में डाल के आप मंडे, ट्यूसडे या वेडनेसडे या पूरा सप्ताह शिवलिंग पे अर्पण करके आइए। फिर देखिएगा कि किस तरह से आपकी मेंटल ब्लॉकेज भी दूर होती है और पूरा सप्ताह आपके लिए कुदरत की सारी अच्छी ऊर्जाएं आपके साथ जुड़ती हैं। मीन यानी पाइसेस, भाई आपकी इंट्यूशन पावर बहुत स्ट्रांग होने जा रही है सप्ताह में, तो अपने मन की सुनिए, अपने दिल की सुनिए। आपके दिल के अंदर से जो आवाज आएगी ना उसको सीरियसली लीजिए। सुनी सुनाई बातों में यकीन नहीं करना है, लोगों की बातों में नहीं आना है, अपनी गट फीलिंग पे चलिए। फिर देखिएगा कि किस तरह से आप जीवन में तरक्की के रास्ते पे बढ़ते हो। सेहत का ध्यान रखिएगा, डाइजेशन सिस्टम का ध्यान रखिएगा, ईटिंग हैबिट्स को कंट्रोल करिएगा।
फिर देखिएगा कि पूरा सप्ताह आपके लिए कितना जबरदस्त सप्ताह बन के सामने आता है। उपाय के तौर पे एक उपाय है और ये उपाय आपने करना है मंडे वाले दिन। मंडे वाले दिन शिवलिंग को दही मल के स्नान करवाइए, फिर पानी से आपने अभिषेक करके आना है। ये उपाय आपके लिए बड़ा जरूरी उपाय है ताकि हेल्थ भी जो है पूरा सप्ताह आपकी अच्छी रहे। तो ये था सभी राशियों के लिए सप्ताह का राशिफल। मैं आशा करता हूं इससे लाभ लेके आप अपने पूरे सप्ताह को बड़ा जबरदस्त, फैंटास्टिक, सुपर गुड बना पाएंगे। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं नए टॉपिक नए विषय के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्कार।